मोदी जी पर बहुत बार इल्ज़ाम लगता है कि वो EVM हैक करवा देते हैं, जबकि चुनाव आयोग इससे बहुत बार डिनाई कर चुके हैं कि EVM हैक नहीं हो सकती। और आज हमने वो ट्रिक पकड़ ली कि मोदी जी EVM हैक कैसे करते हैं। तो वीडियो में बने रहिए और स्क्रीन पर देखिए और आप भी मुझे बताइए क्या इस तरह से और पार्टियाँ भी EVM हैक कर सकती हैं या नहीं। आपने देखा होगा कि ये उनकी अभी राजस्थान में हुई रैली का सीन है और लोग उनका आरती से उनका स्वागत कर रहे हैं। आप देखिए। ऐसे ही EVM हैक नहीं होती, ग्राउंड लेवल पे काम करना पड़ता। आप देखिए रेलवे में कितना काम किया है। जितना तेज़ी से काम बीजेपी की गवर्नमेंट ने किया इन दस सालों में, मुझे नहीं लगता कि इससे पहले किसी भी गवर्नमेंट ने इतनी तेज़ी से काम किया है। देश का गरीब, देश का किसान और देश के बड़े बड़े एम्प्लॉयर्स, बड़े बड़े बिजनेसमैन्स, सभी लोग बीजेपी का फेवर कर रहे हैं, सब लोग मोदी जी के साथ हैं।
चौबीस का इतना समर्थन करेगा मोदी का किसान, चार सौ तो पार सीट आऊँगी, चार सौ पार सीट आएँगी। जो किसान होगा वो मोदी ने चुनेगा, जो गरीब आदमी होगा वो मोदी ने वोट देगा, और जो रिश्वतखोर जी के बच्चे रिश्वत लेकर पैसे लागा करते, जिसका जो कतीनू सोच ले मोटा डाकू होगा ना, वो मोदी ने नहीं चाहोगा।
आज मैं आपको बताऊँगी कि आखिर मोदी जी है क्या चीज़। मोदी जी भी आप सबके बीच से, आप ही की तरह से एक नॉर्मल परिवार से, एक सामान्य परिवार से उठ कर के आए हैं। एक टाइम था जब वो भी आप ही की तरह बूथ पे काम करते थे, पेंट करते थे, लोगों के घरों में जा जा के एक नॉर्मल कार्यकर्ता की तरह उन्होंने काम किया है। दीवारों पे पेंट करना, पोस्टर लगाना, रैलियाँ, जिंदाबाद के नारे लगाने, रैलियाँ करना, यही उनका काम है। तो उनको पता है कि ग्राउंड लेवल पर काम कैसे किया जाता है। जो देश के बड़े बड़े नामदार लाइक सोनिया गांधी, कांग्रेस पार्टी, इन्होंने कभी इतने ग्राउंड लेवल पर काम नहीं किया। इनको बनी बनाई, जैसे कहते हैं ना, बाप की प्रॉपर्टी मिल जाना, वसीयत में मिल जाना, इनको पीछे से इतना कुछ मिला था। तो ये सिर्फ नाम है इनका, काम नहीं है इनका। जो मोदी जी से नाराज़ हैं, ये खिलाफ हैं पार्टियाँ, क्योंकि उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा कि वो देश के गरीबों के लिए काम करें। नहीं, क्यों? रिश्वतखोरी बंद हो गई, गरीबों को वो सम्मान मिलने लग गया।
जो कि कभी समझा ही नहीं था गौ कांग्रेस ने। देश को दीमक की तरह बस खाती आई, बाहर से अच्छा दिखाती रही, लोगों को बेवकूफ़ बनाती रही। और जहाँ देश का अब इतना नाम हो रहा है, इतना रुतबा हो रहा है, हर कोई इंडियन अपने आप में बहुत प्राउड फील कर रहा है, तो अब हमें ऐसी गवर्नमेंट चाहिए ही नहीं जो सिर्फ नाम की हो, हमें वो चाहिए जो काम की है। हमें वो गवर्नमेंट चाहिए, चाहे वो बीजेपी हो या कोई और हो। वैसे तो हमें चाहिए ही बीजेपी, क्यों? क्योंकि बीजेपी ने इतना काम किया जो देश को आगे बढ़ाए, देश के यूथ को आगे बढ़ाए। और जिस कहते उस देश कहते हैं उस देश की नींव बहुत मजबूत होती है जिसके साथ उसका उसका जो है यूथ खड़ा हो। और हमारा जो देश का यूथ है आजकल, वो बिल्कुल बीजेपी के रंग में रंग चुका है, बिल्कुल भगवा रंग में बीजेपी के साथ है, तो दैट मीन्स हमें चाहिए ही बीजेपी। आने वाली जनरेशन के लिए भविष्य आपको तय करना है, तो सोच समझ कर वोट दें। और वो मोदी जी का नारा नहीं भूलना है, अबकी बार 400 पार, अबकी बार 400 पार। थैंक यू। वीडियो कैसी लगी कमेंट में बताएं। मोदी जी की EVM हैक करने का फॉर्मूला आपको कैसा लगा वो भी मुझे ज़रूर बताएं। धन्यवाद।